क्या कहती है पंडित जी की कलम, चांदी की ईंट कब रखनी चाहिए घर में? जब सास बहू का झगड़ा हो रहा है, माता बीमार रहती है, पैसा खर्च हो जाता है, पत्नी का स्वास्थ्य खराब रहता है, शादी नहीं हो रही है, तलाक हो गया है, आए दिन कलह का वातावरण रहता है, व्यापार में साझेदारी में नुकसान होता है। ऐसे ही जब राहु आपके जीवन में प्रवेश करता है तो लक्ष्मी का धुआं निकाल देता है। लक्ष्मी का धुआं ऐसा निकालता है कि वो चंडाल के रूप में उसकी मिट्टी को बादलों के साथ उड़ा करके काले बादलों में मिला देता है। तो मिट्टी भरी काली आंधी आपके जीवन में चलती है। तो पंडित जी की कलम कहती है लक्ष्मी का धुआं निकालने वाला चंडाल। तो दोस्तों देखते रहिए आज का हमारा ये वीडियो। हरि हरि ओम। इल्म ज्योतिष Lal किताब में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे दोस्तों चांदी के एक ऐसे अद्भुत उपाय पर जिसको पंडित रूपचंद जोशी जी ने सन उन्नीस सौ बावन में बहुत ही खुले शब्दों में लिखा है कि अगर ये दहेज में ले लिया जाए तो हमेशा आपकी घर और गृहस्थी में शांति बनी रहेगी। तो क्या कहती है पंडित जी की कलम, तो इसी पर आज हम चर्चा करेंगे। दोस्तों यदि आपने हमारा ये चैनल अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए। आपको यहाँ सन उन्नीस सौ बावन पंडित रूपचंद जोशी जी की कलम से लिखी हुई जानकारियां मिलती हैं। तो दोस्तों पंडित जी की कलम में लिखा है, अगर आपका कुंडली में खाना नंबर सात या शुक्र पर राहु का प्रभाव आ जाए तो आपके लक्ष्मी का धुआं निकल जाएगा, मिट्टी उड़ने लगेगी, ऐसी आंधी होगी जिसमें मिट्टी भी होगी और काले बादल भी होंगे। मिट्टी भरी काली आंधी जीवन में चल जाए तो जीवन में कैसा प्रभाव पड़ता है ये आप खुद कल्पना में लगा सकते हैं। पंडित जी ने कहा लक्ष्मी का धुआं निकालने वाला चांडाल।
यानी कि लक्ष्मी का धुआं निकालने वाला चांडाल जहां भी बैठ जाए उस चीज को नर्क कर दे, गर कर दे, तबाह कर दे, ये राहु साथ है। और जब जब राहु शुक्र के साथ आया है तो मिट्टी को बादलों के साथ उड़ाकर मिट्टी भरी काली आंधी जीवन में उड़ने लगती है, जिसके कारण शादी में दिक्कत हो जाती है, शादी चल नहीं पाती है, डेली इनकम में दिक्कत हो जाती है, रोज का पैसा नहीं आता, आपका जो पैसा है धीरे धीरे खत्म होने लगता है। जिनकी कुंडलियों में भी ये योग है, ऐसे में पंडित रूपचंद जोशी जी कहते हैं कि चांदी की ईंट, जैसा कि आज का हमारा टॉपिक है, चांदी की ईंट बनवाइए, उसकी जो सेफ है वो ईंट की आकृति की ही होनी चाहिए। अपने बजट के अनुसार बना सकते हैं। आज की तारीख में चांदी बहुत महंगी है, आप चाहे छोटी बनाइए चाहे बड़ी बनाइए, अपने बजट के अनुसार उसको दहेज में जरूर लीजिएगा। यानी कि कन्या को उसका पिता दहेज में जरूर दे। यदि जातक और जातिका की कुंडली में कोई भी इस तरीके का दोष आ गया है तो सबसे पहला उपाय यही है कि दहेज में कुछ ले या ना ले। हजार, दो हजार, पांच हजार, दस हजार जितने की भी बनती है, छोटी से बड़ी ईंट जरूर दहेज में लें और उसको संभाल करके रखें। कभी भी उसको बेचना नहीं है, अपने धन भाव में बना करके रखे रहना है, कभी भी उसको बैंक लॉकर में नहीं रखना है। और मकान वास्तु के हिसाब से आप उसको रखेंगे तो आपको हमेशा उसमें फायदा ही फायदा होगा। दोस्तों, जिनका स्वास्थ्य बिल्कुल खराब रहता है, कई योग ऐसे हैं जब स्वास्थ्य खराब रहता है, चंद्रमा आपका कुंडली में वीक है, चंद्रमा बहुत खराब हो गया है, तो कहीं ना कहीं दिल की बीमारी, शारीरिक कमजोरी, क्योंकि ब्लड के अंदर का फ्लो ऊपर नीचे जाना, पारे की तरह बहना, ये चंद्र और मंगल के मिलन या उसमें सूरज का प्रभाव आने से ऊपर नीचे होता है। आपको स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहता तो भी आप चांदी की ईंट 60 ग्राम से लेकर के 300 ग्राम, किलो, 2 किलो जितना भी बजट है जरूर रखें। कम से कम 50 ग्राम से कम ना हो तो अच्छा है। 50 ग्राम में ही ईंट की आकृति बन करके आती है। तो दोस्तों, मैं आपको फिर कहता हूं, जिनकी कुंडलियों में भी राहु शुक्र का प्रभाव खराब हो गया है, शुक्र मिट्टी का धुआं निकल रहा है, लक्ष्मी खराब हो गई है और आपका बिजनेस स्टेबल नहीं रहता, कोई इनकम रुपया पैसा आता ही नहीं है, खर्च अधिक हो रहे हैं, तो आप चांदी ठोस मात्रा में ईंट के रूप में अपने घर में धन भाव में जरूर रखें। अगर जो आपको धन भाव नहीं पता लग रहा है तो आप उसको ईशान कोण में रखिए या कहीं भी उत्तर साइड में रख दीजिए।
आपने चांदी की ईंट की अगर पूजा करेंगे रोज, आप उसको अपने मंदिर में रखकर पूजा करेंगे, केसर लगाएंगे, फूल दीप दीप देंगे, दिखाएंगे, तो आपको अत्यधिक लाभ होगा। दोस्तों, यदि आप भी चाहते हैं पंडित जी की कलम के द्वारा हमसे पत्री दिखाना, तो दोस्तों आप हमारे व्हाट्सएप पर कमेंट कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। मगर दोस्तों आपको पहले हमसे कॉल पर अपॉइंटमेंट्स लेना होगा। या तो आप गाजियाबाद कुंडली दिखा सकते हैं या दिल्ली दिखा सकते हैं, मगर पहले आपको समय लेना होगा। और ऑनलाइन पत्री दिखाना चाहते हैं तो उस पर भी एक दिन का आपको समय लेना होगा। उसके बाद एक या दो दिन बाद हम कॉल करेंगे। समय मिलने के बाद उस पर स्टडी चलेगी। पूरा बाकायदा स्टडी में दो या तीन घंटे एक पत्री पर लगते हैं। आप डायरेक्ट मैसेज करके अपनी बर्थ ऑफ डेट डाल करके क्वेश्चन पूछने लगते हैं, हम उनका जवाब बिल्कुल नहीं देते हैं, क्योंकि ऐसे जवाब प्रश्न कुंडली से दिए जाते हैं। यहाँ लाल किताब इल्म ज्योतिष लाल किताब से स्टडी होती है। एक कुंडली अगर हमारे पास आती है तो हम उस पर कई कई साल अध्ययन करते हैं। जो परिवार हमारे साथ जुड़े रहते हैं उसमें कई कई साल और धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप अध्ययन होता रहता है और उनको उपाय कराए जाते हैं। उपाय साल दो साल चलते हैं और वर्षफल बदलने पर फिर उपाय दिए जाते हैं। तो दोस्तों, यदि आपको अपनी पत्री दिखानी है तो समय लेकर के ही पत्री दिखाइए। ऑनलाइन होगी, वहाँ पर भी समय लगेगा। और प्लीज़ दोस्तों, फ्री में कुंडली दिखाने की रिक्वेस्ट ना किया करें, क्योंकि पूरी स्टडी होती है उस पर, पूरा दिन लगता है। आप समय समय पर बाद में भी जब कॉल करते हैं हम उसमें फिर समय देते हैं, तो इसलिए प्लीज़ कॉल पर पहले अपॉइंटमेंट ले लीजिए। तो दोस्तों, आज हम इजाज़त लेते हैं और फिर मिलते हैं किसी अच्छे टॉपिक पर। मैं शरद कुमार गुप्ता। यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, अपने मित्रों के साथ शेयर करें और यहाँ पर जितने भी हम उपाय दे रहे हैं इल्म ज्योतिष लाल किताब से, पंडित जी की कलम से, आप उनको कर सकते हैं, आपको नुकसान नहीं होगा। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मैं आपसे इजाज़त लेता हूँ। वंदे मातरम, जय हिंद।